Hello guys and welcome back to team car delight. तो ये है all new Creta. फटाफट से बात करते हैं कि एक्सटीरियर में क्या मिल जाता है, इंटीरियर में क्या मिल जाता है, कब ये लॉन्च होने वाली है। अब कुछ ही महीने रह गए हैं इसके लॉन्च में, तो सारे फीचर्स हम कवर करने वाले हैं। चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो राइट अवे बात करते हैं गाड़ी की फ्रंट लुक के बारे में, जो कि कम्प्लीटली चेंज कर दी गई है। बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही डिफरेंट लग रही है। बिग साइज़ की आपको यहाँ पे फ्रंट में ग्रिल मिल जाती है। इंडिया स्पेक में फ्रंट में आपको कैमरा मिलेगा because 360 camera available है, रेडार सेंसर मिलेंगे, बहुत सारे आपको फीचर मिलेंगे, automatic braking, lane keep assist and जो भी हमारे यहाँ पे अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल होते हैं, सारे एडास के फीचर्स आपको मिल जाएंगे। ये तीन एलिमेंट आप देख रहे हैं, ये है डे टाइम रनिंग लाइट जो कि बहुत ही बड़े साइज़ की दी गई है। एंड साथ ही में यहाँ पे हेडलैम्प आप देख सकते हैं, ये अपर वाली बीम दी गई है, लो बीम, नीचे वाली हाई बीम मिलती है और इसके साथ में यहाँ पे टर्न इंडिकेटर्स मिलते हैं जो कि हेलोजन में। और फ्रंट लुक में यहाँ पे स्किड प्लेट देख सकते हैं जो कि ग्रिल के साथ ज्वाइन होती है, काफ़ी डिफरेंट लग रही है। और साइड प्रोफाइल आप देख सकते हैं, साइड प्रोफाइल में सेम आपको यहाँ पे सत्रह इंच के अलॉय व्हील्स मिलेंगे, diamond cut, front rear disc brake, छः airbag, ABS with EBD, hill start assist, traction control, वो सारे सेफ्टी फीचर्स अवेलेबल रहेंगे। साथ में एडिशनल एडास के फीचर्स भी आपको मिल जाएंगे। ORVM के नीचे आपको कैमरा मिलेगा, पडल लैम्प मिलेगा और टर्न इंडिकेटर अवेलेबल है। यहाँ पे आपको पैनोरामिक सनरूफ मिल जाएगी जैसे पहले मिलती थी, रूफ रेल्स अवेलेबल रहेंगी, शार्क फिन एंटेना और यहाँ पे डुअल टोन कलर है। इसके अलावा भी बहुत सारे नए कलर्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस करे जाएंगे। ये है गाड़ी की rear look. LED tail lamp मिलेंगे जो कि अब न्यू वाली फेसलिफ्ट में यहाँ तक आ जाते हैं, जो कि काफ़ी थोड़े डिफरेंट लग रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक थोड़ा डिफरेंट स्टाइलिंग, ऐसे वेव टाइप जा रही है स्टाइलिंग, तो डिफरेंट लग रही है टेल लैम्प्स। बाकी जो रियर लुक है वो मोर और लेस सेम ही आपको मिलती है। क्रेटा की बैजिंग, हुंडई की बैजिंग, यहाँ पे रियर में कैमरा, स्पॉइलर और साथ ही में यहाँ पे हेलोजन लाइट्स, बिग साइज़ का बूट स्पेस आपको मिल जाता है। इसके नीचे स्पेयर टायर है यहाँ पे और साथ में सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट फंक्शन आपको मिलेगा। यहाँ पे एक हुक मिल जाता है, उस साइड आप देखेंगे लैम्प और एक ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट अब ऐड कर दिया गया है। और बात करते हैं इंजन ऑप्शन के बारे में, तो यहाँ पे एक 1.5 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन मिलेगा, all new manual automatic gearbox के साथ। बाकी जो दो इंजन है, 1.5 लीटर डीजल इंजन और 1.5 litre naturally petrol engine, naturally aspirated petrol engine, वो आपको सेम कॉन्टिन्यूड ही मिलते हैं। और अब फाइनली चेक करते हैं गाइस इंटीरियर्स।
सो ये है इन्वॉल्व की musk perfume. This was my first car perfume जो कि अराउंड थ्री फोर ईयर्स मैंने पहले परचेज़ करी थी। एंड इसकी जो फ्रेगनेंस है that is one of the best, बहुत ही मैनली, बहुत ही ज़्यादा इसकी जैसे स्ट्रॉन्ग फ्रेगनेंस है वो मिल जाती है। तो आप यहाँ पे काफ़ी ख़राब मूड से कार में अंदर एंटर करे होंगे, then this perfume will refresh your mood. यहाँ पे ड्राई फ्रेश टेक्नोलॉजी दी गई है, कोई ये लीक भी नहीं होती परफ्यूम, यहाँ से आप फ्लो एडजस्ट कर सकते हैं ज़्यादा का, आराम से थर्टी टू फोर्टी डेज चल जाती है। सो अभी कभी इन्वॉल्व योर सेंसेस डॉट कॉम पर विजिट करें, buy this perfume, it is worth it. तो गाड़ी की चाबी पास लेके पहुँचेंगे तो automatically O R V M open हो जाते हैं। तो वेलकम फंक्शन गाइज यहाँ पे अवेलेबल है। कुछ ऐसी आपको कीज़ मिलेगी, लॉक, अनलॉक, इंजन स्टार्ट और टेल गेट स्विच, जैसे अभी भी हमारे को मिलती है। स्मार्ट कीलेस एंट्री अवेलेबल है। कार को ऑन कर लेते हैं। ये है वेलकम फंक्शन और कीज़ को यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। सो गाइज ये है डैशबोर्ड की लुक। यहाँ पे डिफरेंट इंटीरियर के ऑप्शन अवेलेबल रहेंगे as per the variants. So turbo में ब्लैक, नॉर्मल आप लेते हैं तो dual tone black and beige. साथ ही में यहाँ पे एम्बिएंट लाइट आपको मिलेगी, different colour ambient light. All four doors पे भी जो एम्बिएंट लाइट है वो अवेलेबल रहेगी, वो भी 64 कलर ऑप्शन के साथ आपको एम्बिएंट लाइट देखने को मिलेगी। सो ये है फ्रंट डोर, यहाँ पे कंप्लीट लेदर फिनिश आपको मिलती है, लेदर कुशन फिनिश। यहाँ पे स्पीकर अवेलेबल हैं, दो बॉटल होल्डर, डोर पॉकेट, सारी पावर विंडो कंट्रोल जो हैं वो इंडिया स्पेक में आपको इल्यूमिनेटेड मिलेगी। साथ ही में power door lock switch, electrically adjustable, foldable O R V M with auto folding function और डोर हैंडल का डिज़ाइन भी आप देख सकते हैं, काफ़ी डिफरेंट अप कर दिया गया। और साथ ही में यहाँ पे ट्विटर्स मिल जाएंगे, यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल स्विच और यहाँ पे हेडलैम्प लेवलर। और गाइज यहाँ पे अपॉल्स्ट्री भी आप देख सकते हैं, रियर में भी एक चेंज है, रियर सीट्स में भी। साथ ही में पैनोरामिक सनरूफ वगैरह सब अवेलेबल रहेगा। और इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट यहाँ पे मैनुअली एडजस्टेबल है, but we will get electrically adjustable. तो सबसे पहले दोस्तों कुछ ऐसा स्टीयरिंग व्हील आपको मिलेगा, लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील, और यहाँ पे audio controls, Bluetooth calling controls और यहाँ पे एम आई डी कंट्रोल्स और ये है cruise control, adaptive cruise control, ADAS, सारी फीचर्स मिलेंगे एडास के, automatic braking, lane departure warning and so on. Tilt adjustable steering wheel, साथ ही में टेलीस्कोपिक एडजस्टेबल यहाँ पे नहीं दिया गया, इंडिया स्पेक में अभी भी टेलीस्कोपिक एडजस्टेबल नहीं है, मे बी जो अब ये फेस लिफ्ट आएगा उसमें भी आपको शायद ना ही मिले। यहाँ पे वाइपर कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे हेडलैम्प कंट्रोल्स हैं, कोई भी आप यूज़ करेंगे आपको एग्जैक्ट पता चल जाएगा कौन सा मोड है। एंड दोस्तों कुछ ऐसा आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा, सेम अल्कज़ार वाला जैसे हमने आपको बताया था। तो यहाँ पे डुअल ट्रिप मीटर ये शो करता है, आउटसाइड टेम्परेचर डिस्प्ले आपको मिल जाता है, digital live speed, distance to empty, और साथ ही में यहाँ पे टायर प्रेशर की इन्फॉर्मेशन, जनरल सेटिंग मिल जाएगी, जैसे कि ओवरऑल जो इल्यूमिनेशन है वो हम इंक्रीज एंड डिक्रीज कर सकते हैं पूरे कैबिन की।
तो वो सब अवेलेबल है। साथ ही में यहाँ पे तीन डिफरेंट आपको मोड्स मिलेंगे, जैसे कि अभी भी अल्कज़ार में आपको मिलते हैं वैसे ही सेम नई वाली क्रेटा में मिलेंगे। तो तीन डिफरेंट थीम्स अवेलेबल रहेंगे जो कि ड्राइव मोड के अकॉर्डिंग भी आप चेंज कर सकते हैं। और गाइज इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको सेम 10.25 इंचेस वाला मिलेगा। यहाँ पे अब्रॉड मार्केट में जो है वो 8 इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम है, लेकिन ये वाला सिस्टम नहीं मिलेगा जो अभी करंटली मिलता है, वही सेम मिलेगा सारे फीचर्स के साथ। एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो, वो भी वायरलेस अब आपको मिलेगा टॉप एंड मॉडल में भी। तो वो सारे फीचर्स अवेलेबल रहेंगे। बोस का आपको सिस्टम मिल जाएगा 8 स्पीकर्स के साथ, और साथ ही में ऑटोमेटिक एसी, यहाँ पे मैनुअल एसी है तो आपको ऑटोमेटिक एसी मिलेगा। वायरलेस चार्जर, यूएसबी टाइप आपको यहाँ पे चार्जर मिलता है उस साइड। यहाँ पे इंफोटेनमेंट के लिए दिया गया एक 12 वोल्ट का सॉकेट है सेंटर में, और साथ ही में रिवर्स गियर लगाते हैं तो यहाँ पे आपको ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर भी मिलेगा दोस्तों, और साथ में फ्रंट रियर सेंसर और 360 कैमरा। और साथ में अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक आपको देखने को मिल जाएगी, ऑटो होल्ड का फंक्शन आपको मिलेगा दोस्तों। साथ ही में यहाँ पे ट्विन बॉटल होल्डर स्पेस दिया गया है विद इल्यूमिनेशन, तो अंदर ब्लू कलर की लाइट है जो कि बहुत ही सही लग रही है। अलग से यहाँ पे स्पेस दी गई है कीज़ वगैरह रखने के लिए। और ये है आर्मरेस्ट, तो यहाँ पे कुशन आर्मरेस्ट दी गई है जो कि स्लाइडिंग नहीं है, और अंदर स्टोरेज काफ़ी अच्छा खासा अवेलेबल है। और यहाँ पे ग्लव बॉक्स, बहुत ही बिग साइज का ग्लव बॉक्स मिलेगा विद कूलिंग फंक्शन। और यहाँ पे वैनिटी मिरर दिया गया है सेंटर में, यहाँ पे आपको हेलोजन लाइट्स मिलती है। ऑब्वियसली इंडिया स्पेक में गाइस आपको यहाँ पे एलईडी लाइट्स मिलेगी, एसओएस का स्विच, टेलीमेटिक स्विचेस यहाँ पे ऑटो डिमिंग आईआरवीएम के साथ आपको मिलेंगे, और यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है। आप चेक करते हैं रियर सीट्स, तो ये है rear door, illuminated controls again आपको मिलेंगे यहाँ पे, स्पीकर्स, ट्विन बॉटल होल्डर्स, ये है रियर सीट्स। तो अब आपको यहाँ पे तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेगी, सेंटर में हेडरेस्ट जो है वो ऐड हो जाएगी न्यू वाली क्रेटा में, और साथ ही में यहाँ पे आप देख सकते हैं twin cup holder space available है आर्मरेस्ट में। फ्रंट सीट्स के बैक पे पॉकेट, और यहाँ पे rear AC vent, USB type charger, और यहाँ पे कुछ और स्टोरेज एरिया। और ये है डैशबोर्ड की लुक। एक और चेंज आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा कि यूएसबी चार्जर्स की जगह इंडिया स्पेक में आपको मिलते हैं सी टाइप चार्जर्स। तो नई वाली क्रेटा में आपको सी टाइप चार्जर्स मिलेंगे। रियर में कैबिन लैम्प्स, और ऐसी बहुत सारी गाड़ियाँ और भी आने वाली है दोस्तों। क्रेटा राइवल्स बहुत सारी इंडिया में लॉन्च होने वाली है, तो स्टे कनेक्टेड। चैनल को सब्सक्राइब आप कर रहे हो तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लो। इंस्टाग्राम पे फटाफट से फॉलो कर लो, वहाँ पे फटाफट हम रील पोस्ट कर देते हैं क्या क्या गाड़ियाँ आने वाली हैं, तो हर जगह फॉलो कर लो गाइस, ताकि आप दोस्तों अपडेटेड रह सको। और मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में।